आज हम बनाने वाले हैं दुनिया का सबसे आसान गाजर का हलवा, बिना घिसे और बिना मावा के। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक किलो गाजर लिया है, उसको ऐसे टुकड़ों में काटा है और जो इसके अंदर का वाइट भाग होता है ना, इसको हमने निकाल लिया है, इसको फेंक देंगे क्योंकि गाजर के हलवे का टेस्ट इस ख़राब कर देता है। तो गाजर के टुकड़ों को ऐसे काट के कुकर में ऐड कर लेंगे और वहाँ पे डालेंगे एक कप दूध और इस कुकर को पैक कर देंगे हमें और इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है। और हाई फ्लेम पे दो से तीन सीटी लगाएंगे, गाजर को पकाएंगे और उसके बाद कुकर को अपने आप ठंडा होने देंगे। जब कुकर अपने आप ठंडा हो जाएगा तो उसको खोलेंगे, उसके बाद चेक कर लेंगे कि जो गाजर है वो पका है कि नहीं, लेकिन दो तीन सीटी में नॉर्मली पक जाता है। उसके बाद हमें इस गाजर को मैश करना है, तो कुकर में ही अच्छे तरीके से इसको मैश कर लेंगे। अगर आपके पास ऐसे मैशर नहीं है तो आप किसी भी कलछी से भी मैश कर सकते हैं। ये देखिए एकदम बारीक मैश हो गया है। तो अभी हमें एक लेना है कढ़ाई। कढ़ाई में हम डालेंगे दो बड़े चम्मच घी। घी ज़रूर ऐड करिएगा, घी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। और सारे गाजर को जो हमने उबाला था उसको ऐड कर देंगे घी में। उसके बाद उसको थोड़ी देर तक चलाएंगे, एक मिनट तक इसको भूनेंगे ऐसे ही। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो कप दूध। जिस कप से हमने पहले दूध डाला था ना, उसी कप से दो कप और डालेंगे दूध। इसके बाद बस अब हमें दूध इसमें नहीं डालना है और अब हमें इसे पकाना है। थोड़ी देर तक पकाएंगे, जब तक ये जो दूध है ना वो जल के आधा ना हो जाए तब तक हम इसे हाई फ्लेम पे ऐसे ही पकाएंगे और लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे से ये पकड़ सकता है। ऐसे हम गाजर का हलवा जब भी बनाते हैं ना तो बहुत टाइम लगता है, लेकिन ये गाजर का हलवा बहुत झटपट बनता है। तो देखिए कितना जल्दी हमारा दूध जल गया। और अभी हमने यहाँ पे एक इलायची कूट के डाली है और ये थोड़ी सी फ्रेश मलाई मैंने यहाँ पे डाली है। ये घर पे मैंने जो मलाई रखा था वही यूज़ किया है। और यहाँ पे थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल देंगे। अगर आपको ड्राई फ्रूट नहीं पसंद तो आप यहाँ पे मत ऐड करिएगा। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ी देर में जैसे ही ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा ना तो वहाँ पे हमें ऐड करना है चीनी। तो देखिए थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, अब हम यहाँ पे चीनी ऐड करेंगे। तो चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक कप चीनी डाला है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे और बस हमें यहाँ पे इसको सुखा लेना है। थोड़ी देर तक इसको और ऐसे ही हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे ना तो ये अच्छे से सूख गया है। आप देख सकते हैं ये अच्छे से सूख गया है। और बस हमें अभी यहाँ पे गैस को ऑफ़ कर देना है, इससे ज़्यादा इसको नहीं भूनेंगे। ये अच्छे तरीके से भुन चुका है। देखने में कितना यमी लग रहा है, आपने देखा ये कितना झटपट बन गया। तो कैसा लगा आपको हमारा ये झटपट गाजर का हलवा? इसको खाने से पहले ना एक चम्मच घी और थोड़े से ड्राई फ्रूट के साथ खाएं। देखने में तो ये टेस्टी लगेगा ही, लेकिन खाने में बहुत ही लाजवाब लगेगा। अगर आप इसे एक बार बना लेंगे ना तो बार बार बनाएंगे। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करिए।